नमस्कार, मैं हूं Pawan Tyagi. शरद पवार ने Congress पर सवाल उठाया और उन्होंने कहा कि जो Congress कभी कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक दबदबे में थी, उसका शासन था, आज वो स्थिति नहीं है और आज वो कुछ राज्यों में सिमट गई है, दो तीन राज्यों में केवल उसकी सरकार है और इस स्थिति को Congress को समझना होगा और यदि वो इसको समझ लेगी तो उसका व्यवहार उस तरह का होगा तो जो विपक्ष के नेता हैं, जो विपक्षी दल हैं, उनसे उनकी निकटता बढ़ सकती है। उन्होंने एक कहानी भी सुनाई और उन्होंने बताया किस तरह से एक जमींदार था, उसके पास सैकड़ों एकड़ जमीन थी, धीरे धीरे अंग्रेज चले गए, फिर ये आज़ाद हुआ तो किस तरह से रजवाड़े ख़त्म हो गए, उसके पास बहुत थोड़ी सी ज़मीन बची लेकिन बड़े महल उसके पास थे जिसके रखरखाव के लिए भी उसको दिक्कत होने लगी। उस जमीन जमींदार के बारे में उदाहरण देने का मतलब यही था। और जब पत्रकार ने पूछा तो क्या आप ये कहना चाहते हैं कि Congress एक बंजर भूमि जैसी हो गई है, इसको वो टाल गए। लेकिन एक इशारा साफ है कि जो शरद पवार Congress में कभी हुआ करते थे और राजीव गांधी के निकट के नेता रहे हैं, इतने पुराने लीडर को जो उन्होंने ये भी कहा कि बहुत सारे Congress के पुराने लीडर अब Congress को छोड़ के चले गए और उसका कारण यही है कि Congress के अंदर जो वर्तमान में गांधी परिवार है वो वहां उनको सम्मान नहीं दे रहा है और लोग स्थिति को समझ रहे हैं कि ये बदलाव करने को तैयार नहीं है और इसलिए वहां अब कुछ होना नहीं है, तो इसलिए दूसरे दलों में छोड़ के चले गए। तो शरद पवार भी उसमें से एक हैं। और हमने देखा कि Rahul Gandhi का किस तरह से व्यवहार था, उसकी चर्चा हेमंत विश्व शर्मा ने की, जो कि आज की डेट में असम के मुख्यमंत्री हैं, वो कभी Congress के ही लीडर थे। और उन्होंने बताया कि Rahul Gandhi को तो इतनी सेंस नहीं है कि यदि कोई कार्यकर्ता मिलने आया है तो उसके साथ कैसा व्यवहार करना है, कुत्ते को खिलाने में लगे रहते हैं और कुत्ते के झूठे बिस्किट ही वो कार्यकर्ताओं को खेल खिलाने के लिए मजबूर करते हैं। इस तरह की बातें, अंदरूनी बातें उन्होंने बताई। किस तरह से हमने देखा कि ज्योतिरादित्य सिंधिया, जो कि राइट हैंड कहा जाता था Rahul Gandhi का, वो छोड़ करके BJP में शामिल हुए। किस तरह से जतिन प्रसाद शर्मा शामिल हुए। और अभी जो है, जो आप देखेंगे कि राजस्थान में भी जो चल रहा है, वहां से भी आप देखेंगे कि सचिन पायलट वो भी संतुष्ट नहीं है। और ये वो नाम मैंने गिनाए जो Rahul Gandhi के खासम खास थे। तो अब आप समझ सकते हैं कि जो Rahul Gandhi के इतने क्लोज थे, बिल्कुल बेस्ट फ्रेंड में गिनती थी, वो लोग, उनकी कदर Congress में नहीं हो रही है। और उसका एक रीजन यह है कि गांधी परिवार किसी दूसरे को आगे बढ़ाना नहीं चाहता, गांधी परिवार की पॉइंट पर किसी दूसरे को नहीं बिठाना चाहता। गांधी खानदान केवल अपने ही परिवार के लोगों को अध्यक्ष उपाध्यक्ष अदल बदल कर रखना चाहता है। और इसीलिए हमने देखा कि Sonia Gandhi है तो उसके बाद राहुल, उसके बाद प्रियंका, तीसरे लोग की नाम की बात चर्चा वहां ना तो करी जाती है। और टीवी डिबेट्स में हम देखते हैं कि उनके प्रवक्ता तो ऐसा महिमा मंडन करते हैं वो ऐसा कहते हैं कि साहब राहुल गांधी और Sonia Gandhi ने इतना त्याग किया इस देश के लिए कि साहब प्रधानमंत्री की कुर्सी छोड़ दी। वो लोग ये नहीं बताते कि जब मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बनाए गए, वो एक रबर स्टैंप के तौर पर इसलिए चुने गए क्योंकि हमारे भारत के संविधान में ये लिखा है कि कोई भी विदेशी मूल में जन्मा व्यक्ति इस देश का प्रधानमंत्री नहीं बन सकता। ये तो संविधान है बाबा साहब अंबेडकर जी का लिखा हुआ, जिसके कारण Sonia Gandhi इस देश की प्रधानमंत्री बनने से रुकी। वरना जो राजनीति में नजर रखते हैं उन लोगों को पता होगा कि जब पहली बार Congress की सरकार जीत करके आई और मनमोहन सिंह को पार्ट वन यूपीए में प्रधानमंत्री बनाया गया, उस समय सबसे ज्यादा सबसे पहले Sonia Gandhi का ही नाम सबसे आगे कांग्रेसियों ने रखा था। शपथ लेने की तैयारी थी, एक दिन पहले वो पोल खोली गई सुब्रमण्यम स्वामी द्वारा कि बेटे कानून का उल्लंघन आप कर रहे हैं। राष्ट्रपति जी को इस कानून के बारे में जानकारी दी गई, जिसके बाद Sonia Gandhi का जो शपथ समारोह था उसमें नामकरण अचानक में चेंज हुआ। और फिर हमने देखा जिसको ये त्याग कह रहे हैं वो इनकी मजबूरी है। और उस समय राहुल गांधी उस अवस्था में नहीं थे, राजनीति की एबीसीडी उनको आज भी नहीं पता, आज भी वो क्या बयान दे दें वो चुटकुले उस पर बन जाते हैं, लेकिन राजनीति में कोई उनके बयानों को गंभीरता से ले ये आज तक Congress के अंदर नहीं होता। और जब भी बयान देंगे वो ऐसा बयान देंगे कि उल जलूल बयान देंगे और उस पर विवाद खड़ा हो जाएगा। वो जब भी कुछ बोलते हैं या तो ऐसा लगता है कि वो चीन की भाषा बोल रहे हैं, जब भी कभी बोलते हैं ऐसा लगता है जैसे कि पाकिस्तान से उनकी स्क्रिप्ट लिख करके आई है। वो कुछ ऐसा बयान जरूर देंगे जिससे आतंकवादियों को बेनिफिट होता हो, वो ऐसा बयान हमेशा देते हैं जिससे देश की सेना का अपमान होता हो, वो हमेशा ऐसा कुछ ना कुछ बोलते हैं जिससे इस देश के हिंदुत्व का नुकसान होता हो, हिंदुत्व का अपमान होता हो, और वो हमेशा ऐसा कुछ करते हैं जिससे पार्टी को झटका लगता हो। लेकिन हमने देखा कि जी ट्वेंटी थ्री के जो नेता हैं उसमें सीनियर मोस्ट नेता जो हैं उन्होंने केवल इतना सवाल उठाया कि भाई अध्यक्ष के लिए कोई और भी दूसरा नाम चुन लो, पुराने पुराने बहुत लीडर हैं। लेकिन नहीं, हम देख रहे हैं कि इधर जी ट्वेंटी थ्री वालों की जो एप्लीकेशन है उस पर तो सुनवाई दूर की बात, उनको गद्दार तक कह दिया गया। साहब वो तो गद्दार हैं, जिन्होंने ये बवाल उठाया है, गांधी परिवार के विरुद्ध बोले वो बेकार हैं। तो क्या करते हैं आज की डेट में BJP से लड़ने के लिए, Modi जी का मुकाबला करने के लिए यदि कोई एक नाम तय करने की कोशिश ये सारा विपक्ष करता है तो उसमें अभी भी Congress की तरफ से एक ही नाम आ गया है और वो है राहुल गांधी।
अभी भी क्या तर्क देते हैं उनके प्रवक्ता? वो बोलते हैं, साहब, सबसे ज्यादा जो विपक्षी दलों में सांसद हैं वो आज Congress के हैं, Congress के हैं, और इसलिए हमारा ही लीडर होना चाहिए विपक्ष का चेहरा, प्रधानमंत्री का चेहरा। कोई भी चुनाव हो तो कौन होगा भाई? तुम्हारे में, कांग्रेसियों में कौन अकलबंद इतना है जो प्रधानमंत्री चेहरा Modi जी का मुकाबला कर पाए? वो कहते हैं साहब Rahul Gandhi. Rahul Gandhi का भाषण अगर एक तरफ रख दें और एक तरफ Modi जी का, तो लोग हंसते हैं Rahul Gandhi पे। Rahul Gandhi डिबेट नहीं कर पाएंगे और इसलिए अपनी बात रखते हैं और भाग जाते हैं। कभी डिबेट में बैठे हुए देखा उन्होंने? ना, बोल ही नहीं सकते वो। वो अपनी तरफ से एक वीडियो बनाएंगे और कभी किसी को साथ में बिठाएंगे, कभी किसी को साथ में बिठाएंगे, ऐसा ज्ञान झाड़ेंगे जैसे लगेगा इनसे ज़्यादा बुद्धिमान नेता इंटरनेशनल लेवल पे कोई है ही नहीं। वो ज्ञान देते हैं कभी-कभी, तो वो कभी-कभी जो है जब ज्ञान देते हैं वो केवल ज्ञान उनका चीन पर आधारित होता है और हमेशा वो बयानबाजी करते हैं जिससे देश के दुश्मन देश जो हैं उन लोगों को फायदा हो। तो वो फाइटर प्लेन पर सवाल उठाएंगे, राफेल पर झूठा बोलेंगे सरकार को, उनको शर्म भी नहीं आती जब वो बोलते हैं कि प्रधानमंत्री चोर है, Modi जो है झूठ बोल रहा है, Modi ने घपला घोटाला, मतलब उनको ये लिहाज नहीं है कि सीनियर का सम्मान कैसे करें, तो क्योंकि उनके कल्चर में ही नहीं है, गांधी खानदान के कल्चर में नहीं है। प्रधानमंत्री जब जब मनमोहन सिंह थे, उनकी वीडियो एक वायरल है कि वो ऐसा करके खड़े रहते थे, Sonia Gandhi से लोग हाथ मिला रहे हैं, विदेश से आए हुए डेलीगेशन, मतलब आप जो है उनके प्रस्ताव पास किए हुए चीजों को पन्ना फाड़ देते हो प्रेस कॉन्फ्रेंस में सरेआम कि मैं फाड़ता हूं इसको। तो आप उनसे उम्र में, बेटे की उम्र भी बड़ी है मनमोहन सिंह के, लेकिन आपने कभी पैर छूते तो हमने देखा नहीं। हाँ, ये जरूर देखा है बड़े-बड़े लीडर जिनकी उम्र सत्तर साल हो गई Rahul Gandhi के पैर छूते हैं। क्या संस्कार है? तो यहां संस्कारों की कोई बात नहीं है, केवल और केवल यह है कि विपक्ष का तमगा हमारे हाथ में रहे, ताकि जो देश के दुश्मन लोग हैं, चीन है, पाकिस्तान है या और हैं, वो लोग डील करें अगर किसी से कि Modi जी का मुकाबला कौन कर सकता है, कौन Modi और Yogi को रोक सकता है, तो वो डीलिंग हो Congress से। और इसलिए ये जितने विपक्षी दल हैं, यूं तो मैं बताऊं, शरद पवार भी अगर कोशिश कर रहे हैं, वो सारी डीलिंग यही है कि अपने को बड़ा नेता दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये भूल गए बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर छाया तो देता नहीं, फल लागे अति दूर, ऐसे पेड़ का क्या फायदा। ये जितने विपक्षी दल हैं, ममता बनर्जी है, शरद पवार हैं, कोई केजरी फेजरी, जितने ये सब लोग हैं, ये सब के सब क्या कोई देश के हित के लिए कुछ काम कर रहे हैं? इनके बारे में अगर सारा देखोगे, इनकी बयानबाजी टोटल ऐसा लगेगा आपको जब भी कभी देश हित की कोई बात होगी, ये इस देश को गुमराह करने का काम करते हैं। आप बताइए, इस देश के हित में Modi सरकार तीन जो कृषि बिल है इसको लेकर के कानून लाने वाली थी, इन्होंने कितना झूठ बोला है जो आज तक जारी है। किसानों की ज़मीन चली जाएगी, एमएसपी खत्म हो जाएगी, मतलब इन्होंने देश में आग लगाने का काम किया है। एक विपक्ष की जिम्मेदारी है कि आप सत्ता को घेरो, लेकिन सच के आधार पे घेरो। एमएसपी पे रेट नहीं बढ़ा ये आप बोलिए, गन्ने का रेट नहीं बढ़ा ये बोलिए, लोगों की सैलरी में जो डीए फ्रीज है उसके बारे में बोलिए, जो सच है उसको बोलिए। मुद्दे तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन आप झूठ बोलेंगे कि साहब राफेल डील में घपला हुआ है, Modi चोर है, Modi ने जो है नीरव Modi और इन अडानी अंबानी को सारा फायदा कर दिया, कंपनियां बेच दी, रेलवे बेच दी। अब ये कितना बड़ा झूठ है। रेलवे को Modi सरकार के अलावा पहले से Congress टाइम में भी उसके रखरखाव मेंटेनेंस का ठेका दिया जाता रहा है। स्टेशन, नई Delhi रेलवे स्टेशन को Congress के टाइम में दिया गया, लेकिन उस टाइम में क्योंकि मीडिया हमेशा मौन हो जाता है, उनको जब विज्ञापन रूपी टुकड़े मिलते हैं और इसलिए कोई इस बात को उठाता नहीं। लेकिन आज की डेट में Modi सरकार है और इसलिए इन चीजों को हाईलाइट ये विपक्ष करता है। तो जब भी बोलेगा ये विपक्ष, ये झूठ बोलेगा और झूठ बोलकर देश की जनता को गुमराह करते हैं और भड़काते हैं। इनमें सच बोलने की हिम्मत नहीं है। यदि इस देश का विपक्ष, चाहे वो शरद पवार हो, चाहे वो कोई हो, जो अपने को प्रधानमंत्री का कैंडिडेट बताकर और Modi जी के मुकाबले में उतरने की मंशा रखते हैं, आइए मैदान में। लेकिन मेरा इन सभी नेताओं से कहना है, वो ममता बनर्जी हो, शरद पवार हो, केजरीवाल हो, Rahul Gandhi हो, आइए मैदान में आइए, लेकिन सच बोलिए और सच बोलकर वोट लेने की कोशिश करिए। आप झूठ बोलकर गुमराह करेंगे, आप सीएए को कहोगे कि देश के अल्पसंख्यकों को भगा देगा, नहीं, विदेश के जो अल्पसंख्यक हैं, जहां आज देखिए क्या हो रहा है अफगानिस्तान में, वहां के अल्पसंख्यक क्या, वहां के बहुसंख्यक लोग भी तरस रहे हैं कि भारत में उनको शरण मिल जाए, क्योंकि वहां तालिबानी आतंकवादी उनको प्रताड़ित कर रहे हैं, मार रहे हैं, उनका शोषण कर रहे हैं। तो ऐसे जो अपने धर्म के लोगों का भी शोषण कर रहे हैं, उनको भी कोड़े बरसा रहे हैं, उनको भी बंदिशें लगा रहे हैं, उनकी बच्चियों के साथ रेप कर रहे हैं, वो दूसरे धर्म के लोगों यानी हिंदू, जैन, सिख के साथ क्या करते होंगे, क्या कर सकते हैं, इसका अनुमान अब लगाया जा सकता है। पहले हमें पता नहीं था कि अफगानिस्तान में क्या हो रहा है, लेकिन आज मीडिया के जरिए जो चीजें आ रही हैं वो भयंकर हैं और इसलिए कहा जा सकता है कि बहुत जरूरी था ये सीएए लाना। लेकिन इस देश के विपक्ष ने क्या किया, Modi जी को बदनाम करने के लिए झूठ बोला और आज वो झूठ की पोल खुल चुकी है कि सीएए इसलिए नहीं था कि देश के अल्पसंख्यकों को यहां से भगाया जाएगा, जैसा प्रचारित किया गया वैसा बिल्कुल नहीं है। इसी तरह से कृषि कानून पर झूठ बोलकर भड़का रहे हैं किसानों को, ये झूठ है। आज नहीं तो कल किसानों को समझ में आएगा और आ चुका है। मुट्ठी भर केवल कांग्रेसी कार्यकर्ता ये धरना प्रदर्शन और हल्ला गुल्ला कर रहे हैं, इनकी पोल आज नहीं तो कल खुलेगी। तो ये इनको लोग समझ चुके हैं कि ये राजनीतिक लोग नहीं है, ना ये किसान है, ये दलाल हैं।
तो इस तरह से Congress अपने करेक्टर को जनता को दिखा रही है, जिसके कारण इनका पतन होता जा रहा है। और शरद पवार भी जो ये इनको ज्ञान देने की कोशिश कर रहे हैं, समझाने की, वो शरद पवार भी Modi जी का मुकाबला नहीं कर पाएंगे। ये सारे मिल जाएं, हर चुनाव में मिलते हैं, चौदह में मिले, उन्नीस में मिले, अभी फिर मिल जाओ, कुछ नहीं होना। चौबीस में भी कुछ नहीं होना। और चौबीस तक Modi सरकार इतना काम कर देगी कि आपको गारंटी दे रहा हूं कि जिन लोगों ने अभी तक BJP को वोट नहीं दिया कभी भी, वो वोट देने लगे हैं, जिसमें कि तीन तलाक जो केस हैं, इन सब पे जो कानून बना है, आज की डेट में सबका साथ सबका विकास पर जो Modi सरकार चली है, चौबीस तक उतने काम हो जाएंगे कि आप सोच भी नहीं सकते। सारे लोग Modi जी की जय जयकार करेंगे और चाहेंगे कि Modi जी अगले बीस साल और देश के प्रधानमंत्री रहें। ये सारा विपक्ष अगर ये समझ जाए कि चौबीस में Modi जी को रोकना असंभव है और अपनी चालें चलना बंद कर दो, देश हित में कुछ काम करो, तो जब देश हित में कुछ करोगे तो जरूर आपको जनता कुछ पसंद करके कुछ सीटें दे सकती है, आपकी इज्जत बच जाएगी। वंदे मातरम।